नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम लक्ष्मीकांत है और आज हम स्टूडियो में देखेंगे अगर आपको बिजनेस रिटर्न भरना है, चाहे फिर ITR 3 हो या फिर ITR 4 हो, अगर आप इस फील्ड में नए हैं तो आपको कुछ बेसिक कंसेप्ट्स आपके क्लियर होने चाहिए। ओके, जब भी कोई क्लाइंट्स आपके पास आएगा रिटर्न भरने के लिए तो उससे बातचीत कैसे करना है, उसके पास से कौन सी इन्फॉर्मेशन लेनी है, रिटर्न भरते टाइम पे कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये सारी बातें पैसों से रिलेटेड है। पैसों से रिलेटेड क्यों है? क्योंकि सामने वाला आपको पैसे देने वाला है और पैसे क्यों देने वाला है, ताकि उसका फ्यूचर में कुछ तो काम हो जाए उस रिटर्न की वजह से। जैसे उसको लोन चाहिए होगा तो रिटर्न भरना मैंडेटरी है, मतलब रिटर्न बैंक वाले मांगते हैं, तो वो रिटर्न भरने के लिए आपके पास आएगा तो उसका कुछ ना कुछ पर्पज़ है, वो फुलफिल होना चाहिए और वो क्लाइंट आपके पास रिटर्न होना चाहिए। मतलब अगर आपके पास उसने रिटर्न भरा है इस साल तो अगले साल भी वो आएगा अगर आपने उसको अच्छी सर्विस दी है तो। इन सारी बातों का ध्यान रखते हुए हम एक सीरीज़ बनाने वाले हैं बिजनेस रिटर्न के ऊपर, जिसमें हम हर एक बिजनेस, मतलब कोई भी बिजनेस टाइप हो, चाहे फिर वो टीचर हो, चाहे ट्रेडिंग वाला हो, चाहे फिर वो एजेंसी वाला हो, डिस्ट्रीब्यूटर वाला हो, मैन्युफैक्चरिंग वाला हो, सर्विस सेंटर वाला हो, हर टाइप के बिजनेस वालों का हम रिटर्न भरेंगे। डेली वो एक रिटर्न भरेंगे, हम प्रैक्टिस करने के लिए हम भरेंगे। उसके लिए आपके कुछ बेसिक कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, तभी रिटर्न जो भरेंगे आप एक्यूरेट भरेंगे, सामने वाला का जो भी सामने वाला पर्सन है, आपका क्लाइंट है, उसका नुकसान नहीं होगा या फिर कम से कम होगा। ओके, जब भी वो आपके पास आता है तो आपको कुछ क्वेश्चंस उसको पूछने हैं, ठीक है। जब आपके पास, जैसे आपको टीवी पे दिख रहा होगा स्क्रीन के ऊपर एक बंदा है, एक आपका क्लाइंट है, जब आपके पास आएगा तो आपको कुछ जो भी एक कॉमन क्वेश्चन है उसको पूछने हैं कि भाई आपका किस टाइप का बिजनेस है, क्योंकि आपको मालूम है दो प्रकार के रिटर्न बिजनेस वाले के लिए है, एक ITR 3 है और एक ITR 4 है। अगर आप प्रिजम्पटिव में जाएंगे ITR 4 में तो वहाँ पे भी कैटेगरी बनी हुई है 44AD, 44AE या फिर बाकी के जो भी है, ओके, या फिर 44ADA, क्योंकि ADA जो कौन है किसके लिए है, प्रोफेशनल के लिए और बिजनेस वालों के लिए, मतलब ट्रेडिंग या फिर जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उनके लिए क्या है 44AD। या भी आपको समझ में नहीं आएगा अगर आप इस फील्ड में नए हैं तो आगे समझ में आएगा, लेकिन वही बता रहा हूँ कि सामने वाले का बिजनेस क्या है इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा फॉर्म भरेंगे, ITR 3 भरेंगे या 4 भरेंगे, या फिर 4 अगर भरना चाहते हैं तो उसमें भी फिर कौन सा भरने वाले हैं, 44AD, 44ADA या फिर 44AE। Okay, तो देखिए साथ ही उसको आपको पूछना है कि भाई किस फाइनेंशियल ईयर का रिटर्न भरना है आपको। वैसे तो हम एक ही फाइनेंशियल ईयर का रिटर्न अभी भरते हैं, लेकिन कभी कभी उनके मन में डाउट रहता है कि भाई क्या हम पिछले 2 साल के 3 साल के रिटर्न भर सकते हैं क्या, तो वो भी आपको कभी पूछना है। ओके, ताकि मिस कन्फ्यूजन ना हो, आप मतलब उनके मन में एक फाइनेंशियल ईयर हो और आपके मन में अलग हो, तो एक आपको पहले से उनको पूछना है। दूसरा क्या पूछना है कि आपको भाई टर्नओवर कितना दिखाना है, मतलब आपका टर्नओवर क्या है।
क्योंकि अगर 1 करोड़ से ज़्यादा टर्नओवर है तो उनको ऑडिट करना मैंडेटरी है। 1 करोड़ से नीचे है तो फिर वो उनका देखना पड़ेगा कि उनका क्या है भाई, बिजनेस है या सर्विस है। अगर सर्विस है तो भी 50 लाख की लिमिट है, अगर ITR 4 भरते हैं तो मतलब ये डिफरेंट वो बाद में प्रोविजंस आते हैं कि कंडीशंस क्रिएट होते हैं। इसलिए पहले आपको पूछना है कि भाई उनका टर्नओवर क्या है, ठीक है। अगर छोटा मोटा टर्नओवर है 10 लाख, 20 लाख, 30 लाख, 40 तक, 50 लाख तक का, तो भी कोई टेंशन नहीं है। उसके बाद थोड़ा सा अकाउंटिंग मेंटेन होना चाहिए। अगर अकाउंट नहीं मेंटेन हुआ तो फिर दिक्कतें आ सकती हैं फ्यूचर में, ओके। या फिर उसके साथ ही आपको कुछ चीज़ें पूछना है कि भाई आपने पिछले साल रिटर्न भरा था या नहीं भरा था। अगर भरा तो ठीक है, नहीं भरा तो फिर पूछना है उनको। बाकी की क्वेरी मैं आपको बताऊंगा कि क्या पूछना है उनको, क्या नहीं पूछना है। जैसे आप उनको पूछेंगे कि भाई टर्नओवर कितना है आपका, उसके साथ आपको ये भी पूछना है कि प्रॉफिट कितना दिखाना है, क्योंकि जो टैक्स लगेगा वो किसके ऊपर लगेगा, प्रॉफिट के ऊपर, जो भी नेट प्रॉफिट बचेगा उसके ऊपर। इसलिए दो चीज़ें उनको पूछना है कि भाई सेल कितनी दिखानी है और प्रॉफिट कितना दिखाना है। अगर वो बताते हैं तो ठीक है, अगर उनको कुछ समझ में नहीं आता इस फील्ड का तो आप आपके एक्सपीरियंस के अनुसार उसको टर्नओवर दिखाइए और प्रॉफिट दिखाइए, क्योंकि उनको पूछना है कि आपकी पेइंग कैपेसिटी कितनी है। मानो आपने 7-8 लाख रुपए का प्रॉफिट दिखा दिया और उसके ऊपर टैक्स ही बन रहा है 10-15 हज़ार का, तो वो कहाँ से देंगे। तो ये भी डिपेंड करता है कि मैटर की उनकी पेइंग कैपेसिटी कितनी है टैक्स देने की, या फिर उनकी नीड क्या है। रिटर्न जो भर रहे हैं क्यों भर रहे हैं, मतलब भरना है बोल के भर रहे हैं, या उनका जो इनकम है वो टैक्सेबल जो भी मिनिमम एग्जाम्प्ट लिमिट है ना 2.5 लाख तक, उससे ज़्यादा है, या फिर उनको लोन लेना है या कुछ भी चीज़ें हैं, तो उनको आपको पहले पूछना है कि भाई रिटर्न क्यों भरना चाहते हैं आप। 2-3 तो रीज़न होंगे ना, या तो उनकी इनकम अच्छी खासी होगी तभी वो रिटर्न भरना चाहते हैं, या फिर उनको लोन लेना है, या फिर वो ऐसे ही चाहते हैं कि चाहे भर के रखना है ताकि फ्यूचर में दिक्कत ना आए, ओके। इसके बाद आपको सबसे आखिरी क्वेश्चन पूछना है कि भाई क्या आपके पास जीएसटी का रजिस्ट्रेशन है या नहीं है, क्योंकि अगर रजिस्ट्रेशन है तो उन्होंने हर मंथ सेल दिखाई होगी वहाँ पे रिटर्न में। तो यहाँ पे जो आप सेल दिखाएंगे इनकम टैक्स में तो उसके हिसाब से ही दिखाना पड़ेगा आपको जो उन्होंने जीएसटी में दिखाई है। अगर यहाँ अलग और वहाँ अलग दिखाएंगे तो मिसमैच आएगा और फ्यूचर में नोटिस आने के चांसेस होते हैं, क्योंकि जब आप इनकम टैक्स में जो 26AS देखेंगे तो वहाँ पे 3B की सेल आपको दिखाई देगी, वहाँ पे जीएसटी की 3B की सेल, ओके। अगर आपको मालूम है 3B क्या कहते हैं, GSTR 1 किसे कहते हैं तो ठीक है, नहीं मालूम है तो जाने दीजिए, बाद में देखेंगे हम, ओके। तो ये कुछ बेसिक क्वेश्चन है जो आपको पूछना है जब आपके पास कोई क्लाइंट आता है तो। देखिए, आपको वो बताएगा कि एक तो उसका मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, या फिर अगर उसका ट्रेडिंग है तो वो बोलेगा ट्रेडिंग है, या फिर सर्विस है तो बोलेगा कि भाई मेरा सर्विस है। अब दोनों में क्या फ़र्क है मैन्युफैक्चरिंग में और ट्रेडिंग में? मैन्युफैक्चरिंग में क्या है कि वो कुछ ना कुछ ऐसा मटेरियल लाता है जिसके ऊपर वो प्रोसेस करके कुछ नया प्रोडक्ट बनाता है, उसको हम बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग। जैसे आपको इमेज में दिख रहा होगा कि यहाँ पे क्या है, ये बंदा पोटैटो लाता है, पोटैटो का चिप्स बना के बेचता है, तो ये क्या हो गया, मैन्युफैक्चरिंग हो गया। मतलब कुछ मटेरियल लाया, उसके ऊपर प्रोसेस किया और उसने कुछ नया प्रोडक्ट बना के बेच दिया, उसको हम क्या बोलेंगे, मैन्युफैक्चरिंग। और ट्रेडिंग किसे कहेंगे, जो लाया वही बेचा। जैसे ट्रेडिंग में देखिए उसने पार्ले जी बिस्किट लाया और आगे ही पार्ले जी बिस्किट ही बेचा, उसका कुछ उसने नया नहीं बनाया, ठीक है, उसे बोलेंगे ट्रेडिंग। और सर्विस में क्या आता है, सर्विस में आप कुछ चीज़ें बेचते नहीं है, आप सर्विस सेवा देते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल एक एडवोकेट है, एडवोकेट क्या करता है, कोई बेचता नहीं है वो माल, वो क्या करता है, सेवा देता है। जैसे इंजीनियर है, इंजीनियर क्लाइंट्स को क्या देता है, सर्विस सेवा देता है, ठीक है। आर्किटेक्चर क्या देता है, सर्विस देता है। फोटोग्राफर क्या देता है, सर्विस देता है। तो डॉक्टर क्या देता है, वो तो कहीं माल बेचता नहीं है, वो क्या करता है, सर्विस देता है। तो ये आपको डिफरेंस, तीनों का डिफरेंस समझ में आना चाहिए कि मैन्युफैक्चरिंग किसे कहते हैं, ट्रेडिंग किसे कहते हैं और सर्विस किसे कहते हैं। ओके, इन तीनों का बिजनेस मतलब डिफरेंस अगर समझ में आएगा ना तो फ्यूचर में रिटर्न भरने में आपको दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जब आप ITR 3 भरेंगे तो वहाँ पे एक्सपेंसेस पूछते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए कितना हुआ, ट्रेडिंग में कितना हुआ और प्रॉफिट लॉस में कितना हुआ। वो धीरे धीरे हम सीखेंगे। ओके, दोनों में तो, तीनों में तो डिफरेंस समझ में आया आपको। उसके बाद जब आया फिर आगे का क्वेश्चन क्या था हमारा कि भाई उसको पूछना है कि आपने पिछले साल रिटर्न भरा था या नहीं भरा था। अगर वो हाँ बोलता है तो ठीक है, उसके पिछले साल की कॉपी ले लो। क्यों लेना है, क्योंकि पिछले साल में उसका क्लोजिंग स्टॉक कितना था, बाकी लाइबिलिटीज का बैलेंस कितना था, वो सारी चीज़ें हमें देख सकते हैं। और पिछले साल का जो भी उसका क्लोजिंग कैपिटल होगा, इस साल क्या हो जाएगा, वो ओपनिंग में आ जाएगा, ठीक है। इसीलिए हमें क्या करना है, उसको पूछना है कि भाई आपने पिछले साल रिटर्न भरा था या नहीं भरा था। भरा था तो पिछले साल की बैलेंस शीट की कॉपी आपको लेनी है। फॉर एग्जाम्पल मानो उसके पास बैलेंस शीट की कॉपी नहीं है तो ठीक है, आप ऑनलाइन जाके पिछले साल का ITR के एक फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और उसके अंदर उसने कुछ ना कुछ तो फिगर डाली होगी कैपिटल के अंदर, वो कैपिटल के अंदर वो फिगर ले लीजिए और इस साल ओपनिंग में डाल दीजिए आप।
ठीक है, तो देखिए जब आपको ITR भरना है बिजनेस रिटर्न, चाहे ITR 3 हो चाहे 4 हो, उसके पास से कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको लेने पड़ेंगे। कुछ मैंडेटरी होंगे, कुछ ऑप्शनल होंगे। मैंडेटरी में क्या आएगा? पैन कार्ड आएगा, आधार कार्ड आएगा, बैंक स्टेटमेंट आएगा, क्योंकि वहाँ पे बैंक डिटेल्स डालने पड़ते हैं। अगर कुछ रिफंड है तो उस अकाउंट में जमा हो जाता है, क्रेडिट होता है। चौथा है एसेट डिटेल्स। अगर तो उसने पिछले साल रिटर्न भरा होगा तो उस बैलेंस शीट में एसेट की डिटेल आ जाएगी, ओपनिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस जो भी है वो आ जाएगा। अगर नहीं भरा है पिछले साल रिटर्न तो आप उसको पूछेंगे कि भाई आपके पास क्या क्या एसेट है। अगर वो बिजनेस करता है तो कुछ ना कुछ तो असेट्स, फर्नीचर, मशीनरीज कुछ ना कुछ तो होगी उसके पास। बाइक होगी उसके पास, फर्नीचर होगा, टेबल होगा, कंप्यूटर होगा, मशीनरी होगी। अगर कुछ काम करता है, प्रोसेस करता है तो मशीनरी तो होगी उसके पास। तो एक उसको बोला कि भाई कितने अमाउंट का आपके पास ये मशीनरी, फर्नीचर जो भी है वो ले लीजिए। जैसे फ़ैन होगा, फ़ैन तो ऑफिस में रहता ही है, कंप्यूटर रहता ही है, मोबाइल रहता ही है, ओके, प्रिंटर होगा ही उसके पास, फर्नीचर होगा, लाइट बोर्ड फिटिंग होगी। ये सारी चीज़ें कहाँ आ जाएगी? फिक्स्ड असेट में आ जाएगी। और आपको लेना ही है, पूछ के लेना है, नहीं तो फिर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने 4-5 लाख तो माल का तो फिक्स्ड असेट हर किसी के ऑफिस में, दुकान में रहता ही है। ओके, बाद में उसको पूछना है कि भाई अदर इनकम कुछ है आपकी, अगर है तो बता दीजिए। अदर इनकम में क्या आ जाएगा? कमीशन आएगा उसका, अगर कुछ उसका बैंक में एफडी है तो बैंक का एफडी का इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। अगर कुछ मतलब कोई भी इनकम अगर उसको किसी भी अदर सोर्स से आती है तो वो अगर बताता है तो वो हम डालेंगे, कैपिटल में ऐड करेंगे, नहीं बताता है तो छोड़ दीजिए आप। ये कॉमन क्वेश्चंस उसका आपको उसको पूछना है जब वो आपके पास आएगा। उसके बाद ही आगे का काम शुरू होगा। आगे का काम क्या है हमारा? बैलेंस शीट बनाना, प्रॉफिट लॉस मतलब trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट बनाना। ये हमारा काम यहाँ से शुरू होता है। जब ये सारी चीज़ें खत्म होगी ना तब वहाँ से, ठीक है। जब ये सारे डॉक्यूमेंट्स दे देंगे वो, और उसके पास से बिजनेस के डिटेल्स भी लेने हैं आपको। बिजनेस के डिटेल्स मतलब बिजनेस का नाम क्या है, उसका नेचर क्या है, मतलब किस चीज़ का बिजनेस करता है वो। जैसे कपड़े का है तो कपड़ा बनाता है या बेचता है, अगर बनाता है तो मैन्युफैक्चरिंग लिखिए, बनाता है, खरीदता बेचता है तो ट्रेडिंग ऑफ लिख लीजिए वहाँ पे कि close trading and sale, purchase और सेल कुछ भी। ओके, जब हम बैलेंस शीट करेंगे तो उस टाइम पे आपको समझ में आ जाएगा आपको। ओके, तो ये कॉमन क्वेश्चंस आपको पूछने हैं, पूछने के बाद ही आपका काम शुरू होगा। तो balanc sheet kaise banate हैं, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करके जो आपने उसको क्वेश्चन पूछे हैं, ये हम अगले वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में सिर्फ हमने बेसिक कंसेप्ट सीखा है कि जब क्लाइंट हमारे पास आएगा तो हम उसके पास से क्या क्वेश्चन पूछेंगे या फिर क्या इन्फॉर्मेशन हम ले लेंगे। ये सारी इन्फॉर्मेशन आप व्हाट्सएप पे भी ले सकते हैं क्लाइंट के पास से, ऐसा नहीं है कि उसको प्रिंट ही निकाल के देना है, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए आप, आंसर आपको मिलेगा लेकिन टाइम लगेगा, जल्दी नहीं मिलेगा आपको। ओके, अगर टाइम होगा तो दे दूंगा आंसर, नहीं होगा तो वेट करना पड़ेगा आपको। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।